इस एक लेक्चर के अंदर आपको एक चीज़ बताने लगा हूँ कि इतना बड़ा नंबर भी ले आओ, मतलब छः डिजिट वाला भी, तो आपको कैसे पता चलेगा कि वो दो पे डिवाइड हो रहा है, तीन पे हो रहा है, चार पे हो रहा है, पाँच पे हो रहा है, छः पे हो रहा है, सात पे होगा कि नहीं, विदाउट लीविंग एनी रिमाइंडर। या रिमाइंडर आएगा तो कितना आएगा। ये सब कुछ mathematics में एक पैटर्न के थ्रू चलता है और अगर आप उसको क्रैक कर जाते हैं तो आपकी एनालिटिकल एबिलिटी और भी बढ़ जाती है। इस लेक्चर के अंदर एग्जैक्टली हम उस पर बात करने लगे हैं जिसका नाम है divisibility rules, यानी कि डिवीजन के रूल्स कौन-कौन से हैं। मैं यहाँ पे पहले लिखता हूँ डिविजिबिलिटी, डिविजिबिलिटी, मैं ऐसे तोड़ के स्पेलिंग लिखता हूँ, रूल। divisibility rules हमें क्या बताते हैं, हम इनके बारे में पहले देखते हैं और फिर हम बात करते हैं कि divisibility rules जो हैं वो कितनी किस्म के होते हैं और क्या-क्या चीज़ें जो हैं हमें वो ये बता रहे होते हैं। सबसे पहले अब मुझे कैसे पता चलेगा कि ये वाला नंबर दो पे डिवाइड होता है कि नहीं, कि ये इतना बड़ा नंबर दो पे डिवाइड होने के बाद क्या कोई रिमाइंडर छोड़ता है या नहीं छोड़ता, रिमाइंडर, ठीक है। इसी तरीके से हमारे पास रूल्स बने होते हैं। वो कौन से रूल्स हैं वो अभी देखते हैं हम। Rule of two, divisibility rule of two, इसका मतलब ये है कि जब किसी नंबर के लास्ट पे इवन नंबर हो, नंबर थ्योरी पढ़ रहे हैं ना हम, जब हमारे पास लास्ट नंबर इवन नंबर हो यानी कि जुफ्त अदद हो तो ये दो पे डिवाइड हो जाएगा। से फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास सोलह है यहाँ पे, ठीक है, इसका एंड छः है तो ये दो पे डिवाइड हो जाएगा, एंड you all know कि ये आठ पे आठ से मल्टीप्लाई होके दो आठ बार सोलह होते हैं। सेम वही चीज़ अगर मेरे पास एक छः सात आठ नौ तीन पाँच दो है तो अगर ये लास्ट डिजिट दो पे डिवाइड हो रहा है, दो एक बार दो, तो ये पूरा नंबर भी हो जाएगा। So this is the divisibility rule number या रूल ऑफ टू, ठीक है, divisibility rule of to. अगर हमारे पास अब divisibility rule of three देखते हैं, rule of three, rule of three क्या है, बल्कि मैं साथ साथ आपको इंग्लिश में भी यहां पे लिख के दे जाता हूं ताकि यार आप इसको याद भी रखें साथ में कि किस तरीके से। यहाँ पे a number is dividable या divisible by two if its last digit is even, simple, ठीक है। तो ये दो का रूल हो गया। अगर कोई नंबर को हमने थ्री का रूल देखना है तो मैं वो वो भी यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि आपके लिए आसानी हो जाए। अब यहाँ पे देखते हैं जी, a number is divisible by three if the sum of its digits is divisible by three. मैंने पहले भी आपको बताया कोई भी चीज तीन से डिवाइड हो जाएगी अगर उसका सम भी तीन से डिवाइड हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल तीन सौ तिरसठ, कोई बता सकता है ये तीन पे डिवाइड होगा कि नहीं? हम अभी देख लेते हैं। तीन जमा छः जमा तीन इज इक्वल टू छः और तीन नौ और तीन बारह। क्या बारह तीन पे डिवाइड हो रहा है? तीन चार बार बारह एग्जैक्टली हो रहा है। तो इसी तरीके से हमारे पास तीन इस तरीके से ये भी डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो जितना मर्जी बड़ा नंबर हो। अब एक और क्वांटिटी मैं बड़े वाली लिखता हूँ, एक दो पाँच तीन बारह तेरह पंद्रह अठारह नौ दस पंद्रह तीन। क्या यह तीन पे डिवाइड होगा? हम अभी देख लेते हैं। सभी को जमा करेंगे हम। जमा कैसे करना है? एक और दो तीन, तीन और पाँच आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, दो चौदह पंद्रह, तीन अठारह उन्नीस, पाँच चौबीस पच्चीस आठ तैंतीस, थर्टी थ्री नौ, तैंतीस और नौ बयालीस। मैं यहाँ पे लिखता जाता हूँ ताकि भूल ना जाऊँ। बयालीस और एक तैंतालीस, जीरो आ गया, कोई नहीं आना। फिर हमारे पास आ जाता है एक चवालीस, पाँच उनचास और तीन कितने होते हैं? बावन। क्या बावन हमारे पास तीन पे डिवाइड हो रहा है? अभी भी मुझे नहीं समझ आ रही कि बावन फिर भी बड़ा है, तो मैं क्या करूंगा, पांच प्लस दो सात। क्या सात हमारे पास तीन पे डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा, रिमाइंडर एक आ रहा है। इसका मतलब ये नंबर भी तीन पे डिवाइड नहीं होगा। सो हमने क्या करना है, अगर आप गौर करें, हमने एक नंबर पे आना है, वो देखना है तीन पे डिवाइड हो रहा है, अगर फिर भी वो बड़ा है तो हमने उसको भी छोटे में ले जाना है। सो ये divisibility rule होता है। अब आप कहेंगे कि यार इसको हमें करने की क्या ज़रूरत है, हमारे पास तो कैलकुलेटर्स मौजूद हैं। रुको ज़रा, सब्र करो, मैं अभी आपको बताता हूँ। ये कैलकुलेटर्स की बात है ऑब्वियसली, लेकिन ये अंदाज़ा एनालिटिकल एबिलिटी में हैवी किस्म का लगाना होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे रूल ऑफ फोर मैं आपको पहले बताता हूँ। Rule of four, rule of four क्या होता है? A number is divisible by 4 if the number formed by its last two digits is divisible by 4. अगर मेरे पास एक नंबर है चार सौ चौरासी और चार लिख देता हूं, क्या ये चार पे डिवाइड होगा? अगर इसके last two digits is divisible by four, for example चवालीस क्या होता है चार पे डिवाइड? ग्यारह चार बार चवालीस, तो इसका मतलब ये पूरा भी चार पे डिवाइड हो जाएगा। लास्ट टू डिजिट उसके देखने हैं। मिसाल के तौर पे मेरे पास एक और नंबर है, रैंडम नंबर मैं कोई भी लिखता हूँ, दस एक दो तीन चार पाँच नौ तीन बारह चार। अब मुझे नहीं पता कि ये चार पे डिवाइड होने के बाद मेरे पास कोई रिमाइंडर छोड़ता है कि नहीं छोड़ता, ठीक है। तो मैं इसके लास्ट वाले को चार पे डिवाइड करूंगा, चार छः बार चौबीस, अब चेक करें, a number is divisible by 4 if the number formed by its last two digits, जो 24 बन रहा था यहाँ पे, क्या ये 4 पे डिवाइड हो रहा है? अगर हो रहा है तो ये पूरा नंबर भी होगा। एंड दिस इज कॉल्ड आपका क्या नंबर, रूल नंबर या रूल ऑफ 4। इसी तरीके से रूल ऑफ 5 है, 6 है, 9 है, 10 है, and there are many other rules. तो रूल ऑफ 5, 6, 9 और 10 वो भी मैं यहाँ पे ऐसे उठा लेता हूँ और आपको उसकी भी बात बताता हूँ। रूल ऑफ 5 क्या कहता है, पहले तो उसको देखते हैं कि हमारे पास जो रूल ऑफ 5 है, ये सभी को पता है कि जब कोई डिजिट हमारे पास 5, अगर आखिरी डिजिट 5 पे डिवाइड हो जाए तो ये पूरा 5 पे डिवाइड हो जाएगा, सिंपल, ठीक है। अगर लास्ट डिजिट 5 पे डिवाइड हो जाए तो ये पूरा डिवाइड हो जाएगा। अगर लास्ट डिजिट 5 पे डिवाइड हो जाए तब भी, और अगर लास्ट डिजिट 0 हो तब भी। तो इसका मतलब है कि 10 का मतलब ये नहीं है कि 0 5 पे डिवाइड नहीं हो रहा। हमारे पास अगर 0 आ जाए या 5 पे डिवाइड हो जाए लास्ट वाला डिजिट, तो हम उसको बोलते हैं कि ये हमारे पास एक रूल ऑफ 5 है, यानी कि पूरा डिजिट हमारे पास या पूरा नंबर हमारे पास डिवाइड हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल 5 आ जाए या 0 आ जाए, तो अगर आप ये दो चीज़ें मद्देनज़र रखें, 5 एक बार 5, 5 दो बार 10 होता है, ठीक है। सो अगर आपके पास एंड पे किसी डिजिट के 0 आ जाए या 5 आ जाए तो वो 5 पे डिवाइड हो जाएगा। इसी तरीके से रूल ऑफ 6 है। रूल ऑफ 6 क्या होता है, अगर कोई डिजिट, मैं आपको यहां पे थ्योरी समझाता हूं, 2 3 बार 6 होता है, ठीक है। अगर आपके पास रूल ऑफ 2 पूरा हो रहा है एंड रूल ऑफ 3 पूरा हो रहा है, यानी कि 2 पे भी कोई डिजिट डिवाइड हो रहा है एंड 3 पे भी हो रहा है, तो इसका मतलब है कि वो 6 पे हो जाएगा। सिंपल। आपके पास rule of 2 and rule of 3 जो हैं वो कंप्लीट होने चाहिए, ठीक है, यानी कि कोई डिजिट 2 पे भी हो और 3 पे भी हो। अब देखते हैं rule of 9। Rule of 9 क्या है, अगर ये एक नंबर मैंने लिखा है, हम इसको करते हैं जमा, 9 जमा 8 जमा 1 जमा 9, 9 8 17 और 1 18 और 9 कितने होते हैं, 27। अगर ये 27 9 पे डिवाइड हो रहा है, 9 3 बार 27, तो ये पूरा भी डिवाइड हो जाएगा। ये रूल है, ठीक है। divisibility rule क्या कहता है, रूल ऑफ 9, कि अगर sum of the number is divisible by, sum of the digits in a number is divisible by 9, तो पूरे का पूरा वो भी डिवाइड हो जाएगा, सिंपली। और इसी तरह रूल ऑफ 10 है, जो आज का हमारा आखिरी रूल है, कि रूल ऑफ 10 हमें क्या बताता है कि अगर किसी भी डिजिट के लास्ट पे 0 है वो 10 पे डिवाइड हो रहा है, सिंपल, सौखा सौखा, आसान आसान, ठीक हो गया, यहां तक आपको समझ आ गई। ये बेसिक mathematics है और अब इसकी मैं आपको एप्लीकेशन बताता हूं कि कहां पे आपको समझ आती है ये। आप मुझे एक बात बताएं, अगर किसी डिजिट के लास्ट पे ज़ीरो नहीं आ रहा, मैं आपको एक मिसाल देता हूं, पाकिस्तान में मैं यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ, मेरे पास है जी पाँच पाँच zero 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 zero, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं तीन तीन बाद इसे डिवाइड करूँ तो मुझे पता है कि ये 550 मिलियन है, 550 मिलियन है। मैं क्यों अगले ज़ीरो हटा गया हूं, क्योंकि मुझे पता है कि ten raise to power six को मिलियन बोलते हैं, ठीक है। अब मुझे बताएं, अगर ये लास्ट पे ज़ीरो के बजाय पाँच छः नौ आठ दस तीन दो ऐसे आ जाए तो मैं इसको इस तरीके से डिवाइड करूं तो मेरे पास ये छप्पन मिलियन तो है, लेकिन आपको पता है कि हम एग्जैक्ट छप्पन मिलियन नहीं इसे बोल सकते। Why? Because this is not divisible by ten, और हमारे पास ten raise to power six exactly को मिलियन बोलते हैं। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि हम बोलेंगे छप्पन मिलियन और इसके साथ अप्रॉक्सीमेशन का साइन आता है, या हम कहेंगे अप्रॉक्सीमेटली छप्पन मिलियन। लेकिन आप देखें कि यहाँ पे अगर इसको हम राउंड ऑफ भी करना चाहें तो हमारे पास अठानवे आ रहा है, तो 56.98 मिलियन हम बोलेंगे। Still we have something left. और अगर ये बहुत क्रूशियल नंबर हुआ तो हम इसको मिलियंस में बोलते हुए भी थोड़ा सा देखेंगे कि हम इसकी डेसिमल वैल्यूज़ कितनी लेके जाते हैं, तो यहाँ पे भी डेसिमल का चक्कर आ जाता है। लेकिन नंबर थ्योरी में अगर आपको divisibility rule का पता है तो आप इंटीजर्स के साथ डील करते हैं, हमेशा इंटीजर्स का आंसर इंटीजर्स में ही आएगा, ये कभी नहीं होगा कि इसका डेसिमल में आंसर आने लग जाए due to this million points, ठीक है। हाँ, अगर यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा तो अगर बिलियन में लिखना है तो ये 5.5 बिलियन होगा, ठीक है। This is something else, लेकिन ये divisibility rule हमें ऐसे बताता है। तो वही चीज़ कि जब कोई चीज़ दो पे डिवाइड होके कोई रिमाइंडर नहीं छोड़ी तो हम उसको इवन कह रहे थे। इसका मतलब है कि हमें अगर divisibility rule of 2 पता हो तो हमें पता चल जाता है इवन नंबर क्या है और ऑड नंबर क्या है, ठीक है। सो ये भी मैटर करता है। फिर there are many other rules out there जो हमें आहिस्ता आहिस्ता Data Science के अंदर, ईडीए के अंदर हम देखते वाले, देखने वाले हैं, खासतौर पे यूनिट्स को अगर मद्देनज़र रखें। अगर मैं इसी को दोबारा से डेसिमल वैल्यूज़ के बजाय इसमें लेके आना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल इसको मैं लिखता था five point six, uh, fifty six point nine eight million. अगर मैं इसको दोबारा से करूँगा कन्वर्ट, इसी नंबर में लाना चाहूँ तो ये मुश्किल हो जाएगा मेरे पास। कैसे? मैं जब भी 5698 लिखूंगा इसके बाद तीन डेसिमल पॉइंट हो गए, यहां से उठाया एक दो तीन चार, पाँच और छः, तो मेरे पास कुछ इस तरीके से, अ, जो है वो पॉइंट आ जाएगा, एक दो एक दो तीन चार पाँच और छः, ये लास्ट वाले दो ज़ीरो नहीं आने, मैं इनको मिटे देता हूँ, मिटे देता हूँ, ठीक है। तो ये एग्जैक्टली ये वाला नंबर जो है इस नंबर से जो हमारे पास था five nine five six nine eight ten thirty two, इन दोनों में अब बड़ा डिफरेंस क्रिएट हो गया, ठीक है। सो इस वजह से हमें divisibility rules को देखते हुए यूनिट्स का भी ख्याल रखना पड़ता है जब हम Data Science में बात करते हैं, और एक एक पैसा जो है वो मैटर करता है। यही चीज़ अगर आप फाइनेंस में देखें तो ये वाला वैल्यू जो है इससे दस सौ तैंतीस कम है, और अगर ये यूएस डॉलर हुए तो ये कम अज़ कम एक लाख रुपए के ज़्यादा ही बनता है, मतलब तीन, तीन चार लाख रुपये पाकिस्तानी बनता है, तीन लाख रुपए के करीब। सो जस्ट इमेजिन कि छोटे छोटे नंबर किस तरीके से हमें, अ, जो है वो डिफरेंट जगहों पे फंसा सकते हैं। तो Data Science के अंदर रूल्स बहुत ज़रूरी हैं और ये आपको मेंटल अरिथमेटिक, अरिथमेटिक टूल्स के लिए प्रिपेयर करते हैं और आपको समझ आ जाती है कि अच्छा ये वाला फलां फलां डिजिट है और इससे ये वाले हम लॉजिक्स जो हैं वो बना सकते हैं, और आपको सिंप्लीफिकेशन आ जाती है mathematics की। अक्सर औक़ात ज़रूरी नहीं होता कि हर काम कैलकुलेटर पे करना है, देयर आर मैनी थिंग्स जो आपको खुद से भी करने पड़ती हैं। तो ये है जनाब divisibility rules जो मैंने अभी आपको बताया, होपफुली आपको समझ आ गई होगी। समझ आ गई है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, Subscribe कर दें, अ, अपने आप को खुश रखें और mathematics सीखते जाएं। यहाँ पे आज का लेक्चर जो है उसको एंड करता हूँ मैं, और।